नगीना से सांसद बनने के बाद azad samaj party के मुखिया चंद्रशेखर आज़ाद एक कद्दावर नेता के रूप में उभर कर सामने आ रहे हैं। उनके आंदोलनकारी अंदाज को पूरी तरह से पसंद किया जा रहा है। यही वजह है कि उपचुनाव न लड़ने वाली बसपा इस बार उत्तर प्रदेश विधानसभा का उपचुनाव लड़ रही है। आज की तारीख में चंद्रशेखर आज़ाद न केवल मायावती बल्कि अखिलेश यादव के लिए भी राजनीतिक खतरा माना जा रहा है। वहीं चंद्रशेखर आज़ाद ने जिस तरह से एनडीए और इंडिया गठबंधन से अलग होकर अपने दम पर आगे बढ़ने का निर्णय लिया है, ये उनके पक्ष में जा रहा है। पर हरियाणा में जिस तरह से वह जेजेपी के साथ गठबंधन करने जा रहे हैं, यह गठबंधन उन्हें उल्टा भी पड़ सकता है। इसकी बड़ी वजह यह है कि जेजेपी नेता दुष्यंत चौटाला की छवि किसान और पहलवान दोनों के विरोधी बन चुकी है। दरअसल नगीना से सांसद बनने के बाद azad samaj party के संस्थापक चंद्रशेखर आज़ाद का आत्मविश्वास आसमान पर है। वे सड़क से लेकर संसद तक विभिन्न मुद्दों को लेकर मुखर रहे हैं। इस बीच जहां सरकार की कमियों को गिनाते हुए उन्होंने सत्तारूढ़ पार्टी बीजेपी को घेरा है, वहीं आजम खान के साथ नाइंसाफी का मुद्दा उठाकर सपा मुखिया अखिलेश यादव को भी कटघरे में खड़ा कर दिया है। एक और जहां वह दलितों के हक की लड़ाई लड़ रहे हैं, वहीं दूसरी ओर किसान मजदूरों की समस्या उठाने के साथ ही दूसरे जमीनी मुद्दे उठा रहे हैं। ऐसे में एक और जहां वह बसपा मुखिया मायावती के लिए खतरा बनते जा रहे हैं, वहीं अखिलेश यादव को भी उनसे असुरक्षा होने लगी है। उत्तर प्रदेश विधानसभा के उपचुनाव में चंद्रशेखर आज़ाद सभी 10 सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर चुके हैं। चंद्रशेखर आज़ाद ने जिस तरह से किसान आंदोलन के साथ ही पहलवानों के आंदोलन को भी समर्थन दिया और जिस तरह से वह संसद में विनेश फोगाट के ओलंपिक में कुश्ती के फाइनल में ओवरटेक के नाम पर डिस्क्वालीफाई होने पर संसद में नाराजगी दिखाई, उससे उनका कद काफी बढ़ गया है। इन सब के बीच चंद्रशेखर आज़ाद हरियाणा विधानसभा चुनाव में जो जेजेपी के नेता दुष्यंत चौटाला के साथ मिलाने जा रहे हैं, उससे उनकी छवि धूमिल हो सकती है, क्योंकि दुष्यंत चौटाला ना तो किसान आंदोलन में कहीं दिखाई दिए और ना ही पहलवानों के आंदोलन में। उल्टे उनके पिता अजय चौटाला ने किसान आंदोलन पर गलत टिप्पणी कर दी। ऐसे में यदि चंद्रशेखर आज़ाद हरियाणा में दुष्यंत चौटाला के साथ हाथ मिलाते हैं तो कांग्रेस के साथ ही उन्हें किसान नेताओं और पहलवानों की नाराजगी झेलनी पड़ सकती है, क्योंकि दुष्यंत चौटाला को ना तो हरियाणा के जाट पसंद कर रहे हैं और ना ही किसान।
ऐसे में चंद्रशेखर आज़ाद पर यह आरोप लग सकता है कि वह सत्ता के लिए किसान विरोधी नेताओं से भी हाथ मिला रहे हैं। इसकी बड़ी वजह यह है क्योंकि जब किसान और पहलवान आंदोलन कर रहे थे, तब दुष्यंत चौटाला सत्ता की मलाई चाट रहे थे। यदि चंद्रशेखर आज़ाद को हरियाणा में चुनाव लड़ना ही है तो उन्हें उत्तर प्रदेश उपचुनाव की तरह हरियाणा विधानसभा चुनाव भी अपने दम पर लड़ना चाहिए। दुष्यंत चौटाला के लिए बड़ा प्रश्न ये है कि यदि वह किसानों और जाटों के इतने ही हितैषी थे तो फिर किसान आंदोलन में उनको किसानों की पीड़ा क्यों नहीं दिखाई दी? बीजेपी सांसद और तत्कालीन कुश्ती फेडरेशन के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह वैसे भी दुष्यंत चौटाला के बारे में कहा जा रहा है कि बीजेपी ने ही उन्हें चुनाव लड़ने के लिए भेजा है। बीजेपी चाहती है कि दुष्यंत चौटाला जाट किसानों के वोट बटोर कर कुछ सीटें ले आए और फिर से जेजेपी के सहयोग से हरियाणा में सरकार बना ली जाए। पर इस बार जाट उनसे बहुत नाराज है। उनके विधायक कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं। इंडिया गठबंधन उन्हें अपने साथ लेने को तैयार नहीं है। ऐसे में यदि चंद्रशेखर आज़ाद दुष्यंत चौटाला के साथ हाथ मिलाते हैं, उनके लड़ाके की छवि पर असर पड़ सकता है। वैसे भी बसपा हरियाणा में इनेलो के साथ मिलकर चुनाव लड़ रही है। इनेलो के नेता अभय चौटाला और जेजेपी के नेता दुष्यंत चौटाला वैसे तो चाचा भतीजे हैं, पर राजनीति में इन दोनों नेताओं में 36 का आंकड़ा है। यदि चंद्रशेखर आज़ाद और दुष्यंत चौटाला मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो फिर मायावती और अभय चौटाला दोनों ही नेता किसानों और पहलवानों के मामले में चंद्रशेखर आज़ाद पर हमला बोलेंगे। तो इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही देखते रहिए The News15, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।